नमस्तार दर्सकों मैं नाजमा अब्दी स्वागत है आपका निर्थर्टे एक्सप्रेस में और अब हम आपको लेके चलते इस वक्त की कुछ बड़ी और एहम ख़बरों की ओर एक और शासन प्रिशासन वा पुलिस कोरोना कर्फ्यू लागो कराने में जूटे थे सारी बाज़ार सारी गतिविध्यावा आम जन्मानस्त घर से बाहर निकल नाम बाधित था वहीं दूसरी और बदमाश अपने नापाक मनसूबों को कामियाब करने में लगे थे आज सुबहा कोतवाली शेत्र के सर्राफा बाजार में जो हुआ उसे देखकर व्यापारियों के पहरों तले जमीन खिसक गए बदमाशों ने बंद पड़े सर्राफा बाजार में एक दुकान के ताले चटका दे और लाखों रुपे का सोना वच्चांदी लेकर भाग गए जानकारी होनी पर पुलिस मौके पर पहुच गए और घटना की जाच शुरू करते जहांसी में शेहर कोतवाली अंतरगर सर्राफा बाजार में राजू टकसारी के अर्चना ज्वेलर्स के नाम से दुकान है कोरोना कर्फ्यू के कारण दुकाने बंचल रही है इसी भी चोर ने इस दुकान को निश्याना बनाया चोड ताले तोड़ कर दुकान में घुज गए सर्राफा व्यापारी के अनुसार चोड दुकान से लगबास सौ ग्राम सोना और पांच लाग कुपई की चांदी चोरी कर ले गए इसकी जानकारी होने पर सर्राफा बाजार में संसनी पैल गए दुकानदारों ने बाजार में पहुचकर अपनी अपनी दुकानों के ताले देखकर राहत महसूस की सूचना मिलने पर पुलिस मौके पर पहुच गए पुलिस द्वारा जाच पर ताल की जा रही है ब्यूरो रपोर्ट न्यू सर्टी एक्सप्रेस ट्रीम वहाँ क्या पर किटने रुपय काम अब लिए विते तो में अंदर ज dönसे नहीं है क्या पता दे देखेंगे तावी समझ में आएगगा ना कितने का माल गया क्या क्या सामान किया अभी तो कोई जानकारी ऑने को यह ना और ही जाने दिया है अभी तो बाहर घरे जब से चोई के देखें के तब समझ के आएगा अभी तो हम लोग क्या बाहर कड़े अब फिंगर्पिंट्ट वाले आए तो उन्होंनों अपना काम किया आप हम बाहर गड़े जब अंदर जाएंगे जिब समझ में आएगा कि सामन क्या क्या हमारा क्या नहीं गया प्राप में बिसाती वाजार में जो ज्वेलर्स की दुकान है अर्चना ज्वेलर्स के नाम से उसमें नकब जनी की सूचना प्राफ्ट हुई थी खाना कोतवाली पुलिस और स्थेत्रादिकारी हम लोग भी मौके पे आये हैं अभी फिल्ड यूनिट की टीम एविडेंस कलेक करके ले गई है और अभी एसेस्मेंट गिया जा रहा है कितना चोरी का सामान गया है वो जो हमारे ज्वेलर हैं वो अभी तहरीर देंगे यह देख करके कि कितना सामान का गया है कि सीची टीवी फूटेज और अन्य सर्विलांस के माधियम से हम प्रयास कर रहे हैं कि इसका सीगराना वरंड करके माल को बरामत कराएगा